हेलो दोस्तों, आप सभी का Shri Sri Krishna Institute में स्वागत है। पुनः एक बार CURRENT AFFAIRS लेके उपस्थित हैं और आज है 8 NOVEMBER 2020। तो आइए जानते हैं 8 NOVEMBER 2020 से कुछ महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS। पहला प्रश्न है, पेरिस जलवायु समझौता से हटने वाला विश्व का प्रथम राष्ट्र कौन बना? देखिए, पेरिस जलवायु समझौता जो हुआ, इसका इक्कीसवां सम्मेलन जो हुआ था आपको 2015 में हुआ था। इसका इक्कीसवां सम्मेलन 2015 में हुआ था, जिसमें ग्रीन हाउस हाउस गैस के उत्सर्जन के संबंध में हुआ था। कहने का मतलब पूरे विश्व में जो ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन हो रहा है, जिसके कारण लगातार तापमान में वृद्धि हो रहा है, इसको रोकने के लिए जो हमारे क्लाइमेट में क्या आ रहा है, चेंजिंग आ रहा है, इसी के लिए सम्मेलन हुआ था आपको पेरिस में। जलवायु समझौता 21 का जो सम्मेलन हुआ, इसमें एक सौ छियानवे देशों ने भाग लिया था। इनका लक्ष्य रखा गया कि तापमान में हमको कमी करना है, 1.5 डिग्री सी तापमान में क्या करना है, कम करना था। ये लक्ष्य रखा गया था 2020 तक, कितना डिग्री सी तापमान क्या करेंगे, कम करेंगे। जबकि अमेरिका एक ऐसा देश है जो ग्रीन हाउस गैस जो होता है पूरे विश्व का 15% ये ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जित करता है। और इस समझौता में के बाद अमेरिका भी इस पर हस्ताक्षर किया था, ये भी शामिल हुआ था, लेकिन बाद में 2019 में घोषणा किया कि हमसे, हम इससे अलग हो जाएंगे और अभी फिलहाल ये आपको NOVEMBER 2020 में इससे अलग हो गया। उसका कहना का अर्थ है कि अगर हम इसे मानते हैं, क्योंकि उद्योग धंधा ही जो है वो सारे विकसित देशों में बहुत तेजी से विकसित बढ़ते जाता है, जिसके कारण कार्बन उत्सर्जन हो, कार्बन उत्सर्जन सबसे तेजी से होता है, जिसके कारण अमेरिका का कहना है कि अगर हम इस, इस बात को मानते हैं और हम इसको कमी लाते हैं, ग्रीन हाउस गैस को कमी करते हैं, तो फिर उद्योग धंधा भी तेजी से नहीं होगा, खासकर हम चाइना से क्या हो जाएंगे, पिछड़ जाएंगे, उसका अपना कहना है। लेकिन इस दुनिया में बढ़ते हुए तापमान को लेकर पूरे देश बहुत ही चिंतित है और जो लगातार जलवायु में क्या हो रही है, परिवर्तन हो रहा है। इसमें भारत का भी अहम योगदान था। जो पेरिस समझौता जो हुआ था 2015 में 21वें सम्मेलन में, ये भारत भी इसमें क्या था, शामिल था। तो ये अमेरिका अभी फैसला लिया है कि इससे हम क्या हो जाएंगे, अलग हो जाएंगे। तो याद रखेंगे अमेरिका अलग होगा किसके संबंध में, तो ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन में। और ये कितना परसेंट उत्सर्जित करता है, तो 15% उत्सर्जित करता है। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए, सार्क फाइनेंस गवर्नर समूह की 40वीं बैठक का वर्चुअल जो मीटिंग हुआ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा, उसकी अध्यक्षता किस देश ने की है? तो सार्क फाइनेंस जो है इसमें खासकर गवर्नर शामिल होते हैं हर देश के, जो आपके वहाँ के हेड बैंक होता है, जिससे भारत का आरबीआई है, उसी तरह अलग अलग देशों का जो उस बैंक का गवर्नर होता है वही इसमें शामिल होता है। तो ये, ये सार्क फाइनेंस की स्थापना हुई उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में इसकी स्थापना होती है। और सार्क में सार्क जो पहले सार्क जो था, जिसे दक्षेस के नाम से हम लोग जानते हैं, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में हुआ था, उसमें आठ देश था। उसी में के आठ देश ने ये आपका एक सार्क फाइनेंस नामक संस्था बनाया है, जिसमें बढ़ती जो अर्थव्यवस्था है, अर्थव्यवस्था के संबंध में ये चर्चा किया जाता है। हाल ही में इसकी चालीसवीं बैठक की अध्यक्षता किसने किया है? भारत ने किया है। और भारत के जो आरबीआई के गवर्नर हैं शक्ति शक्ति कांत दास जो हैं आरबीआई के गवर्नर, इन्होंने ही इसमें भाग लिया था। और याद रखेंगे इसकी स्थापना हुआ था उन्नीस सौ अंठानवे में, इसमें सदस्य देशों की संख्या कितनी है? आठ। और ये सार्क का ही का ही एक संस्था है जिसका नाम है सार्क फाइनेंसेस। सार्क का मतलब होता है the South Asian Association for Regional Cooperation, यानी कह सकते हैं दक्षिणी एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, यानी इसी को हिंदी में कहेंगे दक्षेस। इसकी स्थापना हुई थी 8 दिसंबर उन्नीस सौ पचासी ईस्वी को। इसका हेडक्वार्टर है काठमांडू। काठमांडू जो नेपाल की राजधानी है, यहीं पर इसमें हेडक्वार्टर है। इसमें सदस्य देशों की संख्या कितनी है? आठ सदस्य है। आठ सदस्य वह देश है जो भारत के पड़ोसी के रूप में है, खासकर जिसमें भारत है, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, मालदीव, श्रीलंका, भूटान और इसके अलावा अफगानिस्तान। ये आठ देश है जो इसका सदस्य देश है सार्क का। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न है, बुल स्ट्राइक नामक त्रिपक्षीय युद्ध अभ्यास का आयोजन कहाँ किया गया? तो त्रिपक्षीय युद्ध अभ्यास कहने का मतलब, त्रिपक्षीय मतलब तीनों सेना, ये भारत की इसमें तीनों सेना ने भाग लिया था, ये तीनों सेना ने इसमें भाग लिया था और ये तीनों सेना ने इसमें भाग लिया और तीनों ने मिलकर आपसी सहयोग स्थापित करने के लिए यह एक अभ्यास किया गया था जिसका नाम था ब्लू स्ट्राइक। ये अंडमान निकोबार में किया गया था। कहाँ किया गया था? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में किया गया था, जिसमें तीनों सेना ने संयुक्त रूप से भाग लिया।
तो इसको याद रखेंगे। अगला है विशाखापट्टनम। तो विशाखापट्टनम में जो है ये भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है और यहीं पर चौबीसवीं मालाबार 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 नौसेना अभ्यास हुआ था अभी हाल ही में आपको तीन नवंबर से छः नवंबर के बीच में। तो मालाबार नौसेना अभ्यास हुआ था और मध्य नवंबर में अभी शुरू होने वाला है। इसी का दूसरा चरण मध्य नवंबर में यानी सत्रह नवंबर से शुरू होने वाला है। चौबीसवीं मालाबार के दूसरा चरण वो होगा आपको अरब सागर में। चांदीपुर से याद रखेंगे उड़ीसा के ये चांदीपुर है, यहाँ पर पिनाका मल्टी रॉकेट जो लंचर था उसका यहीं पर क्या किया गया था, परीक्षण किया गया था चांदीपुर उड़ीसा से। तो याद रखेंगे ब्लू स्ट्राइक जो है वो इसमें तीनों सेना भाग लेता है, आर्मी हो गया, नेवी हो गया या AIR FORCE, तीनों मिलकर आपसी युद्ध के समय कैसे प्रैक्टिस किया जाए कि युद्ध के समय तीनों एक साथ कैसे युद्ध किया जाए, इसी के लेके अभ्यास किया जाता है। ये किया गया अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न। वह राज्य या केंद्र शासित प्रदेश, वह केंद्र शासित प्रदेश जो राजस्थान के बाद अपने यहाँ पटाखों पर प्रतिबंध लगाने वाला दूसरा राज्य हो गया। यानी राजस्थान अपने यहाँ पटाखे या पटाखे को बिक्री करना क्या कर दिया, प्रतिबंध लगा दिया गया है। अगर ऐसा कोई करता है तो उस पर क्या लगा, जुर्माना भी तय किया गया है, ये आपको राजस्थान सरकार के द्वारा। और दूसरा केंद्र शासित प्रदेश में बन गया दिल्ली। दिल्ली जो है वो भी इस पर क्या लगा दिया, प्रतिबंध लगा दिया, क्योंकि आने वाली दिवाली को देखते हुए और इन लोगों का कहना है कि इससे प्रदूषण क्या होगा, ज़्यादा बढ़ जाएगा। ऐसे दिल्ली में प्रदूषण अभी ज़्यादा है तो इसी को लेकर इसे प्रतिबंध कर दिया गया है। दिल्ली के बाद राजस्थान और उड़ीसा सरकार ने भी अभी हाल ही में घोषणा किया है कि हमारे यहाँ भी इस कोविड नाइन्टीन के दौरान इस दिवाली में क्या हुआ, पटाखे पर प्रतिबंध लगाने के बाद उड़ीसा सरकार भी कहा है। तो इसको याद रखेंगे, दिल्ली से याद रखेंगे। यहाँ पर अभी हाल ही में प्रदूषण संबंधित जानकारी लेने के लिए दिल्ली ग्रीन ऐप लॉन्च किया गया था। दिल्ली ग्रीन ऐप लॉन्च किया गया था आपको दिल्ली सरकार के द्वारा। और यहीं पर पौधारोपण पौधारोपण नीति लागू किया गया था दिल्ली सरकार के द्वारा। और दिल्ली की हमारे सीएम है अरविंद केजरीवाल और उपराज्यपाल हैं अनिल बैजल। तो उड़ीसा से याद रखेंगे, उड़ीसा के द्वारा डीआरडीओ के द्वारा इंटीग्रेटेड।
डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत जो भी मिसाइल भारत में बनाई गई है उसका अधिकतर परीक्षण कहाँ किया गया? उड़ीसा में इस बार किया गया। पृथ्वी हो गया, नाग हो गया या पिनाका हो गया, सब उड़ीसा राज्य में इसका क्या किया गया? परीक्षण किया गया। छत्तीसगढ़ से याद रखेंगे, यहाँ के सीएम है भूपेश बघेल। कौन है? भूपेश बघेल जो है, यहाँ हाल ही में पढ़िए तोहरे द्वार ऐप लॉन्च किया गया था और साथ ही कृषि बिल के संबंध में याचिका लगाने वाला देश का पहला राज्य था छत्तीसगढ़। कौन था? छत्तीसगढ़। पंजाब से याद रखेंगे, पंजाब के सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह है और इसकी राजधानी चंडीगढ़ है, जहां 2022 में तीरंदाजी कॉमनवेल्थ का आयोजन होगा यहीं पर। और पंजाब सरकार ने अपने यहाँ सरकारी नौकरियों में 33% महिलाओं के लिए आरक्षित सीट कर दिया है और खासी ग्रामीण इलाकों में खेल को बढ़ावा देने के लिए 750 नए स्टेडियम बनाने की घोषणा किया गया है पंजाब सरकार के द्वारा। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने शिक्षा विभाग ने 8 नवंबर से लेकर 14 नवंबर तक राज्य के स्कूलों में बाल सप्ताह मनाने की घोषणा किया गया है? तो यह शुरू किया गया है महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। किसके द्वारा शुरू किया गया है? महाराष्ट्र सरकार के द्वारा इसे शुरू किया गया। यहाँ के सीएम जो है हमारे उद्धव ठाकरे हैं और गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी। यहाँ याद रखेंगे कोविड नाइन्टीन के द्वारा मेरा परिवार मेरी जिम्मेवारी अभियान, मुफ्त मास्क सॉरी मास्क पर कीमत तय करने वाला राज्य, मुफ्त स्वास्थ्य बीमा भी शुरू किया गया था और नो मास्क नो राइड जैसे अभियान भी महाराष्ट्र से ही शुरू किया गया था। और याद रखेंगे तमिलनाडु जो है, तमिलनाडु हाल ही में आपको इलेक्ट्रिक वाहन को 100% रोड टैक्स में फ्री कर दिया है। यानी तमिलनाडु सरकार जो है वो आपको जितने भी इलेक्ट्रिक वाहन हैं उस पर रोड टैक्स 100% फ्री यानी मुफ्त कर दिया है ये तमिलनाडु ने। और तम, हल्दी अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तमिलनाडु में। याद रखें तेलंगाना के सीएम के चंद्रशेखर राव है। कौन है? के चंद्रशेखर राव है। और यहाँ तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है। कहाँ है? हैदराबाद है। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगले प्रश्न है कि राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस यानी राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस प्रति वर्ष आयोजित किया जाता है। लोगों को कैंसर के प्रति जागरूक करने के लिए मनाया जाता है। ये 2014 से शुरू किया गया। कब से शुरू किया गया? 2014 से शुरू किया गया। ये आपको 7 नवंबर को मनाया जाता है, यानी राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस मनाया जाता है 7 नवंबर को। 14 नवंबर को मधुमेह दिवस या डायबिटीज दिवस मनाते हैं और 26 नवंबर को विधि विधि न्याय दिवस मनाते हैं या संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं हम लोग, और एक दिसंबर को हम लोग एड्स दिवस के रूप में मनाते हैं। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न है कि इफ्को बाजार ने किसानों की जरूरतों को पूरी करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो इफ्को बाजार में किसानों की जरूरतों को लाभ पहुंचाने के लिए आपको एसबीआई से, एसबीआई के एनो कृषि ऐप है, इस कृषि ऐप से किसान अपनी सारी समस्या को जान सकता है या किसान लोन से संबंधित सारी जानकारी इस ऐप से जान सकता है। तो इसी के साथ इफ्को भी समझौता किया है एसबीआई यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, जिसकी स्थापना हुआ था 1955 ईस्वी में। कब हुआ था? 1955 ईस्वी में हुआ था। और इसका ये जो है तीन बैंकों के मिला के बनाया गया था। मद्रास प्रेसिडेंसी बैंक जो था, बंगाल प्रेसिडेंसी बैंक था या बम्बई प्रेसिडेंसी को, तीनों को मिलाकर 1921 ईस्वी में इंपीरियल बनाया गया और बाद में गोरवाला समिति के सिफारिश पर इसे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कर दिया गया 1955 ईस्वी में। ये सार्वजनिक क्षेत्र का सबसे बड़ा बैंक है और इसके अध्यक्ष हैं दिनेश कुमार खाड़ा। इसके अध्यक्ष कौन है? दिनेश कुमार खाड़ा। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न। वह देश जहां सबसे तेजी से गर्म होने वाला घोषित क्षेत्र स्थित है, तो जापान जो है उत्तरी ध्रुव के, के साइड में, यानी उत्तरी ध्रुव के साइड में नॉर्वे है, जहां पर एक नॉर्वे में एक जगह है जहां सबसे तेज गर्म होने वाला स्थान स्थित है। वो किस देश में है? तो नॉर्वे में है। कहाँ है? नॉर्वे में। और नॉर्वे की राजधानी क्या है? ओस्लो है। नॉर्वे की राजधानी कहाँ है? ओस्लो। और ओस्लो से ही शांति का नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। शांति का नोबेल पुरस्कार कहाँ से दिया जाता है? ओस्लो से ही दिया जाता है। नॉर्वे को हम लोग मध्यरात्रि का देश कहते हैं। नॉर्वे क्या कहते हैं? मध्यरात्रि को देश कहते हैं। जापान की राजधानी टोक्यो है। जापान की राजधानी कहाँ है? टोक्यो है। और टोक्यो में 2021 में ओलंपिक खेलों का आयोजन होगा। और उगते हुए सूरज का देश भी हम लोग किसको कहते हैं? जापान को कहते हैं। किसको कहते हैं? जापान को कहते हैं। और यहाँ के प्रधानमंत्री योशिहिडा सुगा है। जबकि इंग्लैंड की राजधानी क्या है? लंदन है। कहाँ है? लंदन है। और जॉन बोरिसन जो है यहाँ के क्या है? प्रधानमंत्री हैं। और रूस की राजधानी मास्को है और यहाँ का राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन है। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किस भारतीय खिलाड़ी को कर्नाटक सरकार द्वारा एकलव्य पुरस्कार दिया गया? तो एकलव्य पुरस्कार जो दिया गया है के एल राहुल को दिया गया है। किसको दिया गया है? के एल राहुल को दिया गया है कर्नाटक सरकार के द्वारा। कर्नाटक की राजधानी कहाँ है? बंगलोर। और यहाँ के सीएम है बी एस येदियुरप्पा। कौन है? बी एस येदियुरप्पा के द्वारा दिया गया है यह पुरस्कार के एल राहुल को। और K L Rahul Indian Premier League जो हो रहा था इसका तेरहवां संस्करण यूएई में वो किंग्स इलेवन पंजाब के क्या थे? कैप्टन थे। एक विकेट कीपर क्या है? बल्लेबाज है। इन्होंने इस आईपीएल में सबसे तेजी से 2000 रन बनाने वाले भारतीय भी बने थे।
और ये आपको इस आईपीएल में तेरहवें संस्करण पहला शतक किसने लगाया था? ये के एल राहुल ने लगाया था। शिखर धवन आपको दिल्ली कैपिटल्स की ओर से खेल रहे थे और इन्होंने आईपीएल में बैक टू बैक दो शतक लगाए थे शिखर धवन। और विराट कोहली आईपीएल में सर्वाधिक रन बनाने वाले क्रिकेटर हैं और आईसीसी के द्वारा भी ताज़ा आंकड़ा जारी किया गया है, जिसमें पहले स्थान पर हैं विराट कोहली और रोहित शर्मा दूसरे स्थान पर विद्यमान है। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न है कि प्लास्टिक लाओ मास्क ले जाओ, यानी प्लास्टिक लाना है और मास्क ले जाना, ये अभियान शुरू किया गया है देहरादून से। देहरादून जो है वो उत्तराखंड की राजधानी है, यानी उत्तराखंड की राजधानी जो देहरादून है यहीं से शुरू किया गया है। इंदौर से याद करेंगे, इंदौर में आपको प्लास्टिक प्रीमियर लीग की शुरुआत किया गया था, अभी हाल ही में हुआ था इंदौर में प्लास्टिक प्रीमियर लीग। और इंदौर जो है वो आपको मध्य प्रदेश का एक शहर है और यहाँ ये भारत का सबसे स्वच्छ शहर है। और नागपुर से याद रखेंगे, यहाँ न्याय कौशल न्याय कौशल ऐप लॉन्च किया गया था हमारे मुख्य न्यायाधीश यानी सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जो हैं शरद अरविंद बोबडे साहब के द्वारा। इसके थ्रू कोई भी व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में अपना केस दर्ज कर सकता है। और जयपुर जो है ये आने वाले 2050 में यहाँ पे जल स्तर क्या होने वाला, कम होने वाला है। और ये राजस्थान की क्या है, राजधानी है जयपुर, जिसे पिंक सिटी या गुलाबी सिटी के नाम से हम लोग जानते हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS था जिसके बारे में हमने चर्चा किया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you, धन्यवाद।